Hello friends, excellent education channel पे आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ाई करने वाले हैं class 8. चैप्टर का नाम है light यानी कि प्रकाश। चैप्टर नंबर 13, एनसीईआरटी में चैप्टर नंबर 13 है और जेएनवी विद्यालय की बुक में चैप्टर नंबर 4 आता है। तो चलिए आगे पढ़ाई करते हैं। चैप्टर नंबर 30 light यानी कि प्रकाश। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिएगा। इस अध्याय में हम प्रकाश की विभिन्न घटनाओं जैसे परावर्तन, अपवर्तन व विक्षेपण इत्यादि के बारे में अध्ययन करेंगे। साथ ही विभिन्न प्रकार के दर्पण, लेंस इत्यादि का बिंबों की विभिन्न स्थितियों में स्पष्ट देखने में उपयोग व नेत्र संरचना तथा नेत्र दोषों व उनके निवारण के बारे में अध्ययन करेंगे। तो चलिए अध्ययन शुरू करते हैं। प्रकाश ऊर्जा का वह रूप है जिसकी सहायता से हमें वस्तु दिखाई देती है। जब प्रकाश किसी वस्तु पर आपतित होता है यानी कि आपात होता है तो वह परावर्तित होकर हमारी आँखों तक पहुंचता है, जिसके फलस्वरूप हमें दिखाई देता है। यानी कि हम देख सकते हैं किसके लिए, हमारे लिए। और कैसे देख सकते हैं तो हम जो है हमारे आसपास प्रकाश है इसलिए। अगर प्रकाश ही ना हो तो जरा कल्पना करिए, देखिए आप एक प्रैक्टिकल कीजिएगा कि एक रूम में हो खड़े हो जाइए, रूम में रूम जो हो वो सभी सभी जगह से बंद कर दीजिए, यानी कि थोड़ा सा तिनका भी उसमें प्रवेश नहीं कर पाना चाहिए। और फिर आप देखने की ट्राई कीजिए, क्या कुछ दिखाई देगा? नहीं देगा। लेकिन अगर कहीं पे हॉल होगा और हॉल में से प्रकाश प्रकाशित हो रहा होगा तो आपको वो प्रकाश दिखाई देगा। तो देखने के लिए प्रकाश अति आवश्यक है। प्रकाश की चाल निर्वात में three into ten raise to eight metre प्रति सेकंड है। प्रकाश से संबंधित महत्वपूर्ण पद, important terms related to light. आपतित किरण, इंसिडेंट रेज।
वह प्रकाश किरण जो समतल पृष्ठ पर आकर टकराती है, उसे आपतित किरण कहते हैं। यानी कि जब प्रकाश धरती पे पड़ता है और उसके किरणें सब जगह फैल जाते हैं तो वो जो प्रकाश धरती पे आता है, पृथ्वी पे आता है, उसे हम आपतित किरण कहेंगे। परावर्तित किरण यानी कि रिफ्लेक्टेड रेज, वह प्रकाश किरण जो समतल पृष्ठ से टकराकर उसी माध्यम में लौट जाती है, उसे परावर्तित किरण कहते हैं। यानी कि अगर पानी है, तालाब है, नदी है, प्रकाश की किरण जो है आपतित होती है पानी में और पानी से गुजर के बाहर आती है तो वो जो है रिफ्लेक्शन हो गया। आपतन बिंदु, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। आपतित किरण परावर्तक पृष्ठ के जिस बिंदु पर आकार टकराती है वह बिंदु आपतन बिंदु कहलाता है। अभिलंब, नॉर्मल। आपतन बिंदु से पृष्ठ के लंबवत खींची गई रेखा अभिलंब कहलाती है। यानी कि एक माध्यम से दूसरे माध्यम के बीच में जो रेखा आती है उसे अभिलंबन कहते हैं। आपतन कोण, एंगल ऑफ इंसिडेंस। आपतित किरण तथा अभिलंब के मध्य बना कोण आपतन कोण कहलाता है। इसे आई से प्रदर्शित किया जाता है। परावर्तन कोण, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। परावर्तित किरण तथा अभिलंब के मध्य बना कोण परावर्तन कोण कहलाता है। इसे आर से प्रदर्शित करते हैं। प्रकाश का परावर्तन, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, यानी कि लाइट जो है वो रिफ्लेक्ट कैसे होती है, कैसे उसका परावर्तन होता है। जब प्रकाश किसी चिकनी व पॉलिशदार सतह पर आपतित होता है तो उसका अधिकांश भाग सतह से टकराकर उसी माध्यम में लौट जाता है। जैसे कि हम एक कांच ले ले, अरीसा आईना ले ले और आईने को सूरज के सामने रखेंगे तो सूरज की जो किरणें हैं, प्रकाश की जो किरणें हैं, वो आईने में आएगी तो उसे आपतित किरण बोलेंगे। फिर आईने से निकलेगी तो उसे रिफ्लेक्शन बोलेंगे और रिफ्लेक्ट होके कहाँ जाएगी तो पूरी बाहर निकल जाएगी। ठीक है। प्रकाश के किसी चिकनी व पॉलिशदार सतह से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौटने की घटना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है।
यह जो है, ये जो है, मान लीजिए कि सूरज है, सूर्य है, यानी कि प्रकाश। यहाँ से जो किरण आती है उसे आपतित किरण कहते हैं और ये जो माध्यम है आपतित किरण कहते हैं। फिर कोई एक बिंदु पे वो केंद्रित होता है और फिर वहाँ से कोई दीवार या कोई विंडो पे वो वहाँ पे ऐसे जाले जैसा मतलब गोल जैसा दिखाई पड़ता है, तो वो परावर्तित किरण है। अभी आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच में जो रेखा खींची जाती है उसे अभिलंब कहते हैं। तो ये जो है प्रकाश का परावर्तन की यहाँ ड्राइंग हमें दी हुई है, उसे आप अच्छी तरह से ज्ञात कर लीजिएगा। आपतित किरण है और अभिलंबन किरण है, उसके बीच बीच में जो कोण बनता है उसे आवतन कोण कहते हैं, आपतन कोण। और परावर्तित किरण के पास में परावर्तन कोण बनता है। नोट, चांदी प्रकाश के परावर्तन का सबसे अच्छा उदाहरण है। परावर्तन के नियम सभी प्रकाश के परावर्तक पृष्ठ पर लागू होते हैं। यानी कि सबसे बढ़िया उदाहरण कौन सा है? चांदी। क्योंकि चांदी जो है उसकी सतह जो है वो वाइट है, यानी कि चमकीली होती है और वाइट जैसी भी होती है। परावर्तन के नियम, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। समतल दर्पण से परावर्तन के निम्नलिखित दो नियम होते हैं। एक, आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर डाला गया लंब तीनों एक ही पृष्ठ में होते हैं, यानी कि समतलीय होते हैं। तो कौन से कौन से बिंदु आपको ज्ञात करने हैं? आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु, तीनों जो है एक ही पृष्ठ पे लंब होते हैं, यानी कि समतलीय होते हैं। दूसरा, आपतन कोण आई सदैव परावर्तन कोण आर के बराबर होता है, अर्थात angle I is equal to angle R. यानी कि हम यानी कि यहाँ हम आकृति ड्रॉ करेंगे तो ये जो है आपतन कोण यहाँ बन गया आई और परावर्तन कोण यहाँ बन गया आर. यदि ये 40 होगा तो इसका मापन भी 40 आएगा, मतलब कि I equal to are होता है।
नियमित तथा विसरित प्रकाश के परावर्तन, regular and diffused reflection of light. जब प्रकाश का परावर्तन किसी पॉलिश युक्त चिकने पृष्ठ से होता है तो प्रकाश की किरणें परावर्तन के पश्चात एक दूसरे के समांतर होती है। इस प्रकार के परावर्तन को नियमित परावर्तन कहते हैं। यानी कि जो प्रकाश की किरणें हैं वो ऐसे समांतर होगी तो उसे नियमित परावर्तन कहते हैं। जब प्रकाश का परावर्तन किसी खुरदरे पृष्ठ से होता है तो प्रकाश की किरणें प्रकाश परावर्तन के पश्चात विभिन्न दिशाओं में फैल जाती है। इस प्रकार के परावर्तन को अनियमित या विसरित परावर्तन कहते हैं। अगर ये सपाटी है वो नुकीली है और यहाँ से प्रकाश आपात होगा यानी कि आपतित होगा तो जो प्रकाश निकलेगा वो ऐसे ऐसे करके, ऐसे तैसे जैसे भी करके निकलेगा, तो इसको बोलते हैं विसरित। कमरे की खिड़की में लगा खुरदरा कांच सूर्य के प्रकाश का विसरित परावर्तन करता है, जो हमें ज़्यादा चकाचौंध से बचाता है। यानी कि कमरे में अगर खिड़की है और उसके पास कोई कांच है तो उससे जो निकलेगा वो विसरित परावर्तन होगा। अखबार खुरदरे व सस्ते कागज पर छाप छापे जाते हैं, जिससे उस पर पड़ने वाले प्रकाश का विसरित परावर्तन हो सके तथा उसके छोटे-छोटे अक्षरों को सुगमता पूर्वक पढ़ा जा सके। और यदि आपको ऐसा क्वेश्चन आए कि अखबार जो होता है उसके कागज खुरदरे क्यों होते हैं, तो उसके कागज इसलिए खुरदरे होते हैं कि उसके ऊपर प्रकाश का जो परावर्तन हो वो विसरित हो, यानी कि सीधा न हो, तो हमारी आंखें जो है उसके ऊपर चमक न पड़े और हम सुगमता से अक्षरों को आसानी से पढ़ सके। बहुल परावर्तन, मल्टीप्लर रिफ्लेक्शन। सब प्रकाश परावर्तक सतहों से अनेक बार परावर्तित होता है, तब इस प्रकार प्रकाश का परावर्तन बहुल परावर्तन कहलाता है। यानी एक दो बार नहीं, बहुत बार परावर्तित होगा तो उसे बहुल परावर्तन यानी कि मल्टीपल रिफ्लेक्शन कहेंगे।
बहुप्रतिबिंबित, मल्टीपल मल्टीपल इमेज, बहुत सारी इमेज आएगी। जब दो समतल दर्पण एक दूसरे से कोण पर रखे जाते हैं तो इनके बीच रखी हुई वस्तु से वस्तु के बहुप्रतिबिंब प्राप्त होते हैं। यानी कि एक ये समतल सपाटी है, उसके ऊपर यहाँ हमने आईना रख दिया है, ठीक है, और एक दूसरे के ऊपर कोण बनाएंगे तो यहाँ भी आईना, यहाँ भी आईना, यहाँ भी आईना, और यहाँ कोई चीज़ रखी है या तो कोण बनेगा। तो जो यहाँ प्रतिबिंबित होते होगा जो भी चित्र इमेज, वो बहुप्रतिबिंबित होगा। यानी कि एक एक इमेज नहीं होगी, बहुत सारी इमेज बनेगी, तो उसे बहुप्रतिबिंब कहते हैं। प्रतिबिंबों की संख्या, उसका ये जो है आपको ज्ञात कर लेना है। N is equal to three sixty upon thirty minus one, ये जो है आपको ज्ञात कर लेना है, क्योंकि इसके ऊपर से आपको एग्जाम्पल पूछे जाएंगे। दर्पण, मिरर। दर्पण कांच की तरह होता है जिसकी एक सतह पर पॉलिश होती है। जब इस पर प्रकाश डाला जाता है तो ये अधिक प्रकाश का परावर्तन कर देता है। दर्पण मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, यानी कि दर्पण के दो प्रकार होते हैं। एक, समतल दर्पण। ऐसे दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ समतल हो उसे समतल दर्पण कहते हैं। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदैव आभासी तथा सीधा होगा। ज्ञात कर रखना कि समतल दर्पण जो है, समतल आईना जो है, उससे जो प्रतिबिंब बनेगा वो कैसा होगा, तो आभासी और सीधा। यानी कि हम अपना जो मुंह है वो दर्पण के अंदर देखेंगे तो कैसा मुंह दिखाएगा, सामने क्या हम दूसरी बार खड़े हैं? नहीं, हमें आभास होता है कि दर्पण के अंदर हम खड़े हैं और सीधा लगता है, ठीक है। समतल दर्पण की फोकस दूरी अनंत होती है, यानी कि समतल दर्पण जो है उसकी फोकस करे तो उसकी जो दूरी होती है वो अनंत होती है, दूर तक जाता है, यानी खत्म नहीं होता। समतल दर्पण जो है प्लेन मिरर, समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है। एच ऊंचाई के मनुष्य को अपना पूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए समतल दर्पण की आवश्यक न्यूनतम ऊंचाई एच बाई टू होती है। यानी कि हमें अपना प्रतिबिंब दर्पण में देखना हो तो हमारी जो ऊंचाई है एच बाई टू होनी चाहिए।
प्रतिबिंब दर्पण से उतनी ही दूरी पीछे बनता है जितनी की वस्तु दर्पण के आगे हो। हम जितने आगे आएंगे उस, उस इतना ही अंदर हमें दिखाई पड़ेगा। वस्तु तथा प्रतिबिंब को मिलाने वाली रेखा समतल दर्पण पर लंब होती है। समतल दर्पण के उपयोग, यूज ऑफ प्लेन मिरर्स। समतल दर्पण का उपयोग सामान्यतः हम प्रतिदिन अपना चेहरा देखने के लिए करते हैं, क्योंकि इसके द्वारा बना प्रतिबिंब सदैव सीधा, पार्श्वत, उल्टा परंतु आभासी होता है। यानी कि हम जब आईने के सामने खड़े होंगे तो हम जैसे दिखते हैं वैसा ही दिखेगा, मतलब कि सीधा है, हम उल्टे नहीं दिखते, सर नीचे पैर ऊपर ऐसे नहीं दिखता, सर सीधा ही दिखता है। लेकिन पार्श्वतः उल्टा यानी कि लेफ्ट हैंड ऊंचा करेंगे तो राइट हैंड ऊंचा होगा और आभासी दिखता है, यानी कि हम अंदर आईने में हो गए हो, आ गए हो, ऐसा हमें मालूम पड़ता है। इसका उपयोग पेरिस्कोप बनाने में किया जाता है, जो कि पनडुब्बियों में उपयोग होता है। इनका उपयोग दूसरी तरफ से आती हुई गाड़ियों को देखने के लिए ब्लाइंड मोड के रूप में किया जाता है। हम जब गाड़ी चलाते हैं तो साइड ग्लास जो होते हैं उसमें भी दर्पण लगाते हैं। इनका उपयोग बहुरूपदर्शक बनाने में किया जाता है। यह एक खिलौना जो कि रंगीन कागजों, कांच के टुकड़े या छोटे रंगीन मोती द्वारा सुंदर पैटर्न स्वरूप बनाता है, यानी कि इसे हम कैलिडोस्कोप भी बोल सकते हैं। गोलीय दर्पण, स्फीयरिकल मिरर। तो देखते हैं स्फीयरिकल मिरर में क्या है। यदि किसी कांच के खोखले गोले को काटकर उसके एक पृष्ठ पर चांदी की पॉलिश या कलाई कर दी जाए तो प्राप्त दर्पण गोलीय दर्पण कहलाता है। गोलीय दर्पण दो प्रकार के होते हैं, एक अवतल दर्पण, दो उत्तल दर्पण। यानी कि गोलीय दर्पण के दो प्रकार हैं, अवतल और उत्तल। अवतल दर्पण यानी कि कॉन कॉनकेव मिरर। जिस दर्पण में प्रकाश का परावर्तन अंदर की ओर दबी सतह से होता है उसे उस अवतल को उसे अवतल दर्पण कहते हैं। यानी कि कॉनकेव, केव यानी गुफा, गुफा के जैसा यानी अंदर की ओर होगा तो उसे बोलेंगे कॉनकेव मिरर, यानी कि अवतल दर्पण अंदर जाता हो।
इसकी दबी सतह पर पॉलिश कराई गई, कराई जाती है। दबी सतह परावर्तक पृष्ठ का कार्य करती है। यह दर्पण एक वृत्ताकार गोले का भाग होता है, जिसकी बाहरी सतह पर पॉलिश कर दी जाती है। अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनाना। Image formation by convex concave mirror, यानी कि कॉन्केव मिरर से बनी हुई इमेज। अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंबित हमेशा वास्तविक, उल्टा तथा वस्तु से आवर्धित या छोटा या बड़ा बनता है। यानी आपको पूछा जाए कि अवतल दर्पण यानी कि कॉन्केव मिरर से कैसा प्रतिबिंब प्राप्त होगा, तो वास्तविक, उल्टा, आवर्धित, छोटा या बड़ा, इतने वर्ड्स आपको ज्ञात करने पड़ेंगे। अवतल दर्पण के उपयोग, use of concave mirror. Solar cooker में बड़े-बड़े अवतल दर्पणों का उपयोग किया जाता है। अवतल दर्पणों का उपयोग परावर्तन दूरबीनों में भी किया जाता है, यानी कि दूरबीन बनाए तो उसमें भी कॉन्केव मिरर आता है। सर्च लाइट, मोटर कार की हेडलाइट और टॉर्च में अवतल दर्पणों का उपयोग किया जाता है। अवतल दर्पण के उपयोग, यूज ऑफ कॉन्केव मिरर, यानी कि अभी भी उसके तीन उपयोग बाकी हैं। कौन से? तो रोगियों की नाक, कान, गले आदि की जांच में अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। जब नाक के या दांत की जांच करें तो छोटा सा दर्पण जो है वो मुंह में डालकर जो डॉक्टर है वो चेक करेंगे। रोगियों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए दंत चिकित्सक द्वारा अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। चेहरे का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए अवतल दर्पण का उपयोग सेविंग दर्पण के रूप में किया जाता है। यानी कि हमारे घर में कोई जेंट्स है तो जेंट्स जो है वो जो सेविंग दर्पण का यूज़ करते हैं तो वो सेविंग दर्पण जो होता है वो कॉन्केव मिरर होता है, यानी उसे अवतल दर्पण कहेंगे। उत्तल दर्पण यानी कि कॉन्वेक्स मिरर। जिस दर्पण में प्रकाश का परावर्तन उभरी हुई सतह से होता है उसे उत्तल दर्पण दर्पण कहते हैं। उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनाना बनना, image formation by convex mirror. उत्तल दर्पण से बना प्रतिबिंब हमेशा आभासी, सीधा व बहुत छोटा होगा। कॉनकेव में बड़ा या छोटा हो सकता है, लेकिन कॉन्वेक्स में हमेशा छोटा ही होगा। आप इसको ट्राई करना हो तो आप जो चम्मच से खाते हैं, वो चम्मच के अंदर जो मुड़ी हुई, मुड़ा हुआ भाग है, उस तरह अपना मुँह देख लीजिए तो आपको कॉन्वेक्स मिरर समझ में आ जाएगा। उत्तल दर्पण के उपयोग, use of convex convex mirror. Scooter, motor car तथा बस इत्यादि में उत्तल दर्पण का उपयोग साइड मिरर के रूप में होता है। प्रकाश का अपवर्तन, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। प्रकाश की किरणें जब एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में जाती है तो प्रकाश की किरणों की दिशा परिवर्तन तथा मुड़ने की प्रक्रिया को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। नोट, यदि दो माध्यम में से किसी एक माध्यम में प्रकाश की चाल दूसरे माध्यम की अपेक्षा अधिक है तो इस माध्यम को दूसरे माध्यम के सापेक्ष विरल माध्यम कहते हैं। वह दूसरे माध्यम को पहले माध्यम के सापेक्ष सघन सघन माध्यम कहते हैं। यानी कि एक जो है विरल माध्यम है और दूसरा जो है सघन माध्यम है। प्रकाश के अपवर्तन के कुछ व्यापारी, व्यावहारिक उदाहरण। Everyday example of refraction of light. प्रकाश के अपवर्तन के कुछ व्यावहारिक उदाहरण निम्नलिखित है, यानी कि नीचे दिए गए हैं। अपवर्तन के कारण ही किसी गिलास अथवा बीकर में डूबी हुई छड़ अथवा पेंसिल टूटी हुई, मुड़ी हुई प्रतीत होती है। आपको एक प्रैक्टिकल करना चाहिए। आप एक ग्लास ले लीजिए जिसकी सतह जो है आर पार देख सके, यानी कि पारदर्शक हो। उसके अंदर आधे से ज़्यादा पानी डालें, फिर उसमें बॉल पेन या पेंसिल या माप पट्टी किसी को भी रख दीजिए और फिर साइड से उसे देखने की, देखने का प्रयास कीजिए तो आपको जो पेंसिल है वो टूटी हुई या मुड़ी हुई प्रतीत होती है। तो आप जो है ये एक्टिविटी जो है अपने आप कर सकते हैं। रात्रि में ताप परिवर्तन के कारण वायुमंडल की विभिन्न परतों का घनत्व बदलता है, जिसके कारण वायु का अपवर्तनांक बदल, बदलता रहता है। इसी कारण तारे टिमटिमाते हुए प्रतीत होते हैं। अगर आपको पूछा जाए कि तारे क्यों टिमटिमाते हैं, तो वायुमंडल की विभिन्न परतों का घनत्व के कारण।
धरातल से ऊपर की ओर जाने पर वायु का अपवर्तनांक कम हो जाता है तथा प्रकाश का बार बार अपवर्तन होता रहता है, जिसके फलस्वरूप सूर्योदय व सूर्यास्त के समय सूर्य क्षितिज के नीचे होने होने पर भी दिखाई देता है। यानी कि सूर्य जो है सूर्य क्षितिज के नीचे होगा, लेकिन अपवर्तन के कारण वो हमें उसके ऊपर दिखाई देगा। धरातल के समीप की वायु का अपवर्तनांक अधिक होता है तथा जैसे जैसे ऊपर की ओर जाते हैं यह घटता जाता है। इसी कारण सूर्य, तारे तथा अवकाश में ऊंचाई पर उड़ता हुआ हुआ वायुयान अपनी वास्तविक स्थिति से ऊंचा दिखाई देता है। यानी कि अपवर्तनांक जो है वो जिस सपाटी पे से होगा उससे ज़्यादा थोड़ी ऊपर दिखेगा। तो इसके कारण ही हम जो प्लेन, सूर्य, तारे जो देखते हैं वो जितनी सतह पे है उसके उससे ज़्यादा दूरी पे दिखाई देते हैं। जल की सतह पर प्रकाश के परावर्तन के कारण ही तालाब की गहराई उसकी वास्तविक गहराई से कम दिखाई पड़ती है। लेंस। लेंस ऐसा पारदर्शी माध्यम है जो दो गोलीय पृष्ठों या एक गोलीय तथा एक समतल पृष्ठ से घिरा होता है। लेंस निम्नलिखित दो प्रकार के होते हैं। एक, उत्तल लेंस यानी कि कॉन्वेक्स लेंस। उत्तल लेंस बीच में से मोटे तथा किनारों पर से पतले होते हैं। किसी उत्तल लेंस के दो फोकस फोकस होते हैं। लेंस का केंद्र बिंदु प्रकाशित केंद्र कहलाता है। उत्तल लेंस द्वारा प्रतिबिंब का बनना, image formation by convex lens. उत्तल लेंस में प्रतिबिंब हमेशा वास्तविक, आभासी, उल्टा व सीधा बनता है। अवतल लेंस, कॉनकेव लेंस। अवतल लेंस बीच में से पतले तथा किनारों पर से मोटे होते हैं। अवतल लेंस दो गोलों के भाग जैसा होते हैं, यानी कि ऐसे दिखाई पड़ेंगे अवतल लेंस। और कॉन्वेक्स मिरर जो है वो लेंस जो है वो ऐसे दिख, दिखाई पड़ेंगे। ये जो है कॉन्वेक्स मिरर है, कॉन्वेक्स लेंस है, और ये जो है कॉन्केव लेंस है।
इसके दो फोकस बिंदु होते हैं, एक ऊपर की ओर और एक नीचे की ओर, या तो एक सामने की ओर और एक पीछे की ओर। अवतल लेंस द्वारा प्रतिबिंब का बनना यानी कि image formation by convex mirror. अवतल लेंस में प्रतिबिंब हमेशा आभासी, सीधा तथा वस्तु से छोटा होता है। लेंसों का, लेंसों के उपयोग, यूज ऑफ लेंसेज। लेंस के उपयोग निम्न प्रकार के हैं। उत्तल लेंस का उपयोग घड़ी साज, घड़ी के छोटे पुंजे देखने के लिए करते हैं। डॉक्टर आँख व कान के अंदर देखने के लिए उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं। उत्तल लेंस का उपयोग विभिन्न प्रकाशिक यंत्रों जैसे दूरदर्शी, सूक्ष्मदर्शी, फोटोग्राफिक कैमरे आदि में किया जाता है। मानव नेत्र में उत्पन्न दृष्टि दोष के निवारण हेतु चश्मे में उचित फोकस दूरी के उत्तल एवं अवतल लेंसों का उपयोग किया जाता है। प्रकाश का वर्ण विक्षेपण यानी कि डिस्पर्शन ऑफ लाइट। जब श्वेत प्रकाश की किरण किसी पारदर्शी प्रिज्म से हो गुजरती है तो वह अपने मार्ग से विचलित होकर विभिन्न रंगों के समूह में विभक्त होती है। इस परिघटना को प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। सात विभिन्न रंग इस प्रकार में, जैसे कि बैगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी व लाल, ऐसे सात रंगों में प्रकाश जो है विभाजित होता है। लाल प्रकाश किरणें में विचलन सबसे कम तथा बैगनी प्रकाश किरण में विचलन सबसे ज़्यादा यानी कि अधिक होता है। लाल, हरा तथा नीला प्राथमिक रंग होते हैं। यहाँ जो है सूर्य की किरणें जो है लाइट, वाइट लाइट जो है वो ये प्रिज्म के ऊपर आपतित होगी और वहाँ से रिफ्लेक्शन होके सात रंगों में ये विभाजित होता है। सात रंगों का नाम क्या है? Red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet.
ये जो प्रिय प्रिज्म यहाँ यूज़ होता है वो ग्लास का प्रिज्म होता है। प्रिज्म का वर्ण विक्षेपण जो है उसके यहाँ पूरे नाम दिए गए हैं, तो वो आप ज्ञात कर लीजिएगा। गुजराती में हम इसे जाने वाली पीनाला बोलते हैं। मानव नेत्र, ह्यूमन आई। मानव नेत्र प्रकृति की एक अत्यंत मूल्यवान देन है, जो हमें इस अद्भुत संसार तथा हमारे चारों ओर के रंगों को देखने में योग्य बनाती है। मानव नेत्र की सहायता से मनुष्य पास व दूर की वस्तुओं को आसानी से देख सकता है। यह एक प्रकाश संवेदी अंग है। यहाँ जो है ह्यूमन आई यहाँ ड्रॉ करके दी है। तो मानव नेत्र का नामांकन चित्र, स्वच्छ मंडल, पुतली, पारिवारिक, ये जो है सब उसके हिस्से हैं। तो चलिए उसकी डेफिनेशन को आगे पढ़ते हैं। क्लियरी मस्कुलर्स यानी पश्माभिपेशिया, रेटिना दृष्टिपटल, विजुअल नर्वस दर्श तंत्रिका, काबाज द्रव्य यानी वाइट्रियस लिक्विड, पुतली प्यूपिल, आयरिस तो आयरिस, कॉर्निया तो मंडल। तो इस तरह जो है वो उसके सब नाम जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिए गए हैं, उसे आप अच्छी तरह से ज्ञात कर लीजिएगा। दृढ़ पटल यानी कि हम जो देखते हैं उसमें दृढ़ पटल क्या है। मानव नेत्र एक खोखले गोले की भांति होता है जिसका व्यास लगभग 25 मिलीमीटर होता है तथा जो बाहर से एक दृढ़ तथा अपारदर्शी श्वेत परत से ढका होता है, उसे दृढ़ पटल कहते हैं। यह अपारदर्शी परत दृढ़ पटल कहलाती है जो नेत्र के भीतर भीतरी भागों की सुरक्षा करता है, यानी दृढ़ पटल जो है अंदरूनी भागों से सुरक्षा देता है।
श्वेत परत के भीतर पृष्ठ से लगी हुई अंदर की ओर एक काले रंग की झिल्ली होती है, जिसे रक्त पटल कहते हैं। काले रंग के कारण यह प्रकाश को अवशोषित करती है तथा आंतरिक परावर्तन रोकती है। का कॉर्निया। नेत्र गोलक के सामने का भाग कुछ उभरा हुआ तथा पारदर्शक यानी ट्रांसपेरेंट होता है। इस भाग तो भाग को कॉर्निया या स्वच्छ मंडल कहते हैं। प्रकाश कॉर्निया से होकर नेत्र में प्रवेश करता है, तब प्रकाश के किरणों का अधिकांश अपवर्तन कॉर्निया से बाहर के पृष्ठ में होता है। आइरिस। कॉर्निया के पीछे एक रंगीन अपारदर्शक झिल्ली का पर्दा होता है, जिसे आइरिस कहते हैं। यह कमरे के डायाग्राम की भांति कार्य करता है। आँख का रंग आइरिस के रंग पर निर्भरित रहता है। इसे परितारिका भी कहते हैं। पुतली यानी प्यूपिल। आइरिस के मध्य में एक छिद्र होता है, जिसे पुतली या नेत्र तारा कहते हैं। पुतली नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है तथा पुतली के आकार को आइरिस या परितारिक द्वारा नियंत्रित किया जाता है। जब प्रकाश अत्यधिक चमकीला होता है तो आइरिस सिकुड़कर पुतली को छोटा बना देती है, जिससे आँख में कम प्रकाश प्रवेश कर पाए। अगर आपको पूछा जाए कि जब हमारी आँख में प्रकाश अपवर्तित होता है तो हमारी आँखें सिकुड़ जाती है, क्यों? क्योंकि अत्यधिक चमकीला प्रकाश जो है हमारी आइरिस को नुकसान न पहुंचाए, इसलिए आँख में कम प्रकाश प्रवेश हो, इसलिए वो अपने आप सिकुड़ जाती है। जब प्रकाश मंद होता है तो आइरिस फैलकर पुतली को बड़ा दे, बना, बड़ा बना देती है, जिससे आँख में अधिक प्रकाश प्रवेश कर सके। अतः प्रकाश की सीमित मात्रा ही नेत्र में प्रवेश कर सकती है। नेत्र लेंस, आई लेंस।
आइरिस के ठीक पीछे प्रोटीन का बना पारदर्शक तथा मुलायम पदार्थ का एक द्विउत्तल लेंस होता है, जिसे नेत्र लेंस कहते हैं तथा ये अभिसारी प्रकृति का होता है। लेंस के पिछले भाग की वक्रता त्रिज्या छोटी तथा अगले भाग अगले भाग की वक्रता त्रिज्या बड़ी होती है। लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक लगभग 1.44 होता है। पश्माभी मांसपेशियाँ। नेत्र लेंस मांसपेशियों की सहायता से अपने स्थान पर ही टिका रहता है, जिसे पश्माभी मांसपेशियाँ कहते हैं। इस मांसपेशियों की सहायता से नेत्र लेंस की फोकस दूरी को कम या अधिक किया जा सकता है, जिससे दूर एवं पास वाली वस्तुओं का प्रतिबिंब रेटिना पर बन सकता है। रेटिना रक्तपटल के नीचे थाने केरिका में दृष्टि नाड़ियों से एक ही है, जिसे रेटिना या दृष्टि पहल कहते हैं। जलीय एवं काचांब द्रव यानी aqueous and vitreous humour. Cornea और नेत्र लेंस के मध्य एक नमकीन पारदर्शी द्रव भरा रहता है। इस द्रव को जलीय द्रव कहते हैं। इसी प्रकार नेत्र लेंस और रेटिना के मध्य भी एक पारदर्शक द्रव भरा रहता है, जिसे कां कांचा द्रव कहते हैं। जलीय द्रव या कांचाभ द्रव का अपवर्तनांक जल के अपवर्तनांक के बराबर होता है। कार्निया तथा नेत्र लेंस के बीच का भाग नेत्रोद कहलाता है व नेत्र लेंस तथा रेटिना के बीच का भाग काचांभ कक्ष कहलाता है। किसी वस्तु से चलने वाली प्रकाश की किरणें सर्वप्रथम नेत्र के कॉर्निया पर आपतित होती है तथा अपवर्तित होकर क्रमशः जलीय द्रव, नेत्र लेंस तथा काचांब द्रव से होती हुई रेटिना पर पहुंचती है, जहां पर वस्तु का वास्तविक व उल्टा प्रतिबिंब बनता है। प्रतिबिंब के बनने का संदेश प्रकाश तंत्रिकाओं द्वारा मस्तिष्क में पहुंचाना है, जिससे मस्तिष्क अनुभव के आधार पर यह प्रतिबिंब सीधा दिखाई देता है।
मानव नेत्र की समंजन क्षमता यानी कि power of accommodation of eye. मांसपेशियों द्वारा नेत्र लेंस की फोकस दूरी को आवश्यकता अनुसार परिवर्तित करने की क्षमता को नेत्र की समंजन क्षमता कहते हैं। दृष्टिदोष तथा आंखों की देखभाल, eye defects and care of the eyes. एक, निकट दृष्टि दोष, शॉर्ट साइडनेस और मायोपिया। निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को निकट की वस्तुएं तो स्पष्ट दिखाई देती है, परंतु किंतु दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती। इस दोषयुक्त नेत्र का दूर बिंदु अनंत पर न होकर पास आ जाता है, अतः व्यक्ति दूर बिंदु से अधिक दूरी पर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख पाता। निकट दृष्टि दोष के कारण, रीजन ऑफ मायोपिया। नेत्र लेंस की वक्रता का बढ़ जाना, जिससे उसकी फोकस दूरी कम हो जाती है। नेत्र लेंस के गोलक का व्यास बढ़ जाता है। निवारण, रिमूवल। निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उचित फोकस दूरी वाले अवतल लेंस के चश्मे का प्रयोग करना चाहिए। अभी तो लेंस भी आ गए हैं, तो चश्मा की जगह आप डायरेक्ट लेंस का उपयोग भी कर सकते हैं। दो, दूरदृष्टि दोष, लॉन्ग साइडनेस और हाइपरट्रोपिया। दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को दूर की वस्तुओं स्पष्ट दिखाई देती है, परंतु निकट की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती। इस दोषयुक्त नेत्र का निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर से अधिक दूर हो जाता है, अतः व्यक्ति को 25 सेंटीमीटर तथा उससे निकट स्थित वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती। दूरदृष्टि दोष के कारण। दूरदृष्टि दोष होने के निम्नलिखित दो कारण होते हैं। एक, नेत्र लेंस की वक्रता का कम हो जाना, जिससे उसकी फोकस दूरी बढ़ जाती है। दो, नेत्र की मांसपेशियों के क्षीण हो जाने से नेत्र गोलक के व्यास का कम हो जाना। तो ये दो जो है वो उसके प्रभाव मुख्य कारण है।
इस दोषों के कारण निकट स्थित वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर फोकस न होकर रेटिना के पीछे फोकस हो जाता है, जिस कारण वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देती। निवारण, रिमूवल। दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए उचित फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस के चश्मे का उपयोग किया ज, किया जाता है। तीन, जरा दूरदृष्टि। आयु में वृद्धि के साथ साथ नेत्र की मांसपेशियां दुर्बल हो जाती है, जिस कारण नेत्र की समंजन क्षमता घट जाती है, जिससे व्यक्ति को दूर अथवा निकट या दोनों ही स्थानों की वस्तुओं स्पष्ट दिखाई नहीं देती। इसे ही जरा दूरदृष्टि कहते हैं। जरा जरा इंदृष्टि का कारण प्रत्याभि मांसपेशियों की सशक्ति में कमी तथा नेत्र लेंस के लचीलेपन में कमी आ जाने के कारण नेत्र में जरा दूरदृष्टि दोष हो जाता है। निवारण। जरा दूरदृष्टि को दूर करने के लिए डिफोकसी लेंस का उपयोग किया जाता है। द्विफोकसी लेंसों में अवतल तथा उत्तल दोनों लेंस होते हैं। चश्मे के ऊपरी भाग में अवतल लेंस होता है, जो दूर की वस्तुओं को स्पष्ट देखने में सहायता करता है, तथा निचले भाग में उत्तल लेंस होता है, जो पास की वस्तुओं को स्पष्ट देखने में सहायता करता है। इस दोष में समान दूरी पर रखी क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर वस्तुएं एक साथ स्पष्ट दिखाई नहीं देती। इस दोष के कारण एक ही दूरी पर रखी क्षैतिज तथा ऊर्ध्वाधर वस्तुएं रेटिना पर एक साथ फोकस नहीं होती। अबिंदुकता का कारण। कॉर्निया की गोलाई में अनियमितता के कारण नेत्र में यह दोष हो जाता है। निवारण। इस दोष के निवारण हेतु उचित फोकस दूरी अथवा वक्रता त्रिज्या वाले बेलनाकार लेंसों का प्रयोग करना चाहिए। चाक्षुष विकृति तथा ब्रेल पद्धति। इस प्रकृति में व्यक्ति वस्तुओं को सीमित दूर तक देख पाता है या कुछ व्यक्ति जन्म से ही बिल्कुल नहीं देख पाते।
इस विकृति में व्यक्ति वस्तुओं को सीमित दूर पर देख पाते हैं या तो नहीं देख पाते। इस प्रकार के व्यक्ति स्पर्श द्वारा अथवा ध्वनियों को ध्यानपूर्वक सुनकर वस्तुओं को पहचानने का प्रयत्न करते हैं। चाक्षुष विकृति युक्ति व्यक्तियों के लिए सर्वाधिक लोकप्रिय साधन ब्रेल कहलाता है। इस पद्धति का उपयोग करने अनेक भारतीय भाषाओं का पढ़ा जा सकता है। अभ्यास प्रश्न। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अभ्यास प्रश्न। निर्वात में प्रकाश की चाल होती है, कैसी होती है? A three into ten raise to seven metre प्रति second, B two into twelve into ten raise to eight metre प्रति second, C three into ten raise to eight metre प्रति second, D three into ten raise to ten metre प्रति सेकंड। तो इसका आंसर आएगा निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होती है, तो C three into ten raise to eight metre प्रति सेकंड। दो नंबर, परावर्तित किरणें तथा अभिलंब के मध्य बना कोण कहलाता है। ए परावर्तन कोण, बी आपतन कोण, सी अभिलंब कोण या डी इनमें से कोई नहीं। तो आंसर आएगा परावर्तन कोण। तीन नंबर, प्रकाश के परावर्तनी के लिए सत्य है, क्या सत्य है? ए आपतन कोण इक्वल टू परावर्तन कोण, बी आपतन कोण ग्रेटर देन परावर्तन कोण, आपतन कोण लेस देन परावर्तन कोण, डी आपतन कोण नॉट इक्वल टू परावर्तन कोण, यानी कि दोनों समान नहीं है। तो प्रकाश के परावर्तन के लिए कौन सा सत्य है? तो सत्य होगा ए आपतन कोण इज इक्वल टू परावर्तन कोण। चार नंबर, उत्तल दर्पण के सामने रखी किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। ए वस्तु स्थिति पर, बी दर्पण दर्पण के सामने वस्तु की स्थिति से दो गुनी दूरी पर, सी दर्पण के सामने वस्तु की स्थिति से आधी दूरी पर, डी दर्पण के पीछे। कहाँ बनता है? तो आंसर आएगा दर्पण के पीछे।
पाँच नंबर, उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब सदैव बनता है। ए, वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच, बी, वक्रता केंद्र तथा अनंत के बीच, सी, ध्रुव व फोकस के बीच, डी, कहीं भी बन सकता है। तो इसका आंसर आएगा ध्रुव व प्रकाश फोकस के बीच, सी। छह नंबर, उत्तल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब की प्रकृति। ए, वास्तविक व सीधा, बी, आभासी व सीधा, सी, आभासी व उल्टा, डी, वास्तविक व उल्टा। तो कैसा प्रतिबिंब दिखाई देता है? तो आभासी व सीधा। उत्तल दर्पण जो होता है तो दर्पण है, लेंस नहीं है, तो कैसा होगा? आभासी व सीधा। सात नंबर, उत्तल लेंस के लिए सत्य कथन क्या है? ए, यह बीच में से मोटा होता है, बी, यह किनारों से पतला होता है, सी, यह बीच में से पतला होता है, या डी, ए और बी दोनों। तो उत्तल लेंस जो है उसमें आंसर आएगा ए और बी दोनों, यानी कि उत्तल देव लेंस जो है यह बीच में से मोटा और किनारे से पतला होता है, तो ऐसा आता है। आठ, निम्नलिखित में से कौन लेंस बनाने के बनाने के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है? ए जल, बी प्लास्टिक, सी कांच या डी सभी। तो इसमें जवाब आएगा, आंसर आएगा सभी। नौ नंबर, उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, कैसा होता है? ए आभासी सीधा व छोटा, बी वास्तविक सीधा व छोटा, सी आभासी सीधा व बड़ा, डी वास्तविक उल्टा व छोटा। कैसा प्रतिबिंब होगा? तो आंसर आएगा आभासी सीधा व छोटा। दस नंबर, किसी दर्पण में यदि प्रतिबिंब के स्थान पर वस्तु रख दी जाए तो परावर्तन नहीं होता। किसका परावर्तन नहीं होता? ए अवतल दर्पण, बी समतल दर्पण, सी उत्तल दर्पण या डी कोई नहीं। किसका परावर्तन नहीं होगा? तो आंसर आएगा सी उत्तल दर्पण का परावर्तन नहीं होगा। उत्तल दर्पण में से परावर्तन नहीं होगा।
ग्यारह नंबर, बड़ी फोकस दूरी व बड़े द्वारक वाले अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है किसमें? ए कारों की हेडलाइट में, बी दाढ़ी बनाने में, सी रेलवे इंजनों में या डी इनमें से कोई नहीं। तो अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है दाढ़ी बनाने में, तो आंसर आएगा बी। बारह नंबर, एक व्यक्ति दर्पण में अपना सीधा तथा बड़ा प्रतिबिंब देखता है, वह दर्पण है। ए समतल, बी अवतल, सी उत्तल या डी इनमें से कोई नहीं। कैसा दर्पण होगा? सीधा व बड़ा देखना चाहता है तो जो दर्पण होगा वो होगा अवतल, यानी कि बी। तेरह नंबर, समतल दर्पण से किसी वस्तु का प्रतिबिंब ए वास्तविक बनता है, बी आभासी बनता है, सी बड़ा बनता है या डी छोटा बनता है। तो समतल दर्पण से जो वस्तु का प्रतिबिंब पड़ता है वो बनेगा आभासी, यानी कि बी आभासी बनता है। तेरह नंबर, यदि किसी वस्तु को एक दर्पण के सामने निकट रखने पर प्रतिबिंब सीधा बने किंतु दूर रखने पर वह पर उल्टा बने तो वह क्या होगा? ए अवतल दर्पण, बी समतल दर्पण, सी उत्तल दर्पण या डी कोई नहीं। तो कैसा बनेगा? नजीक रखे नज़दीक रखे तो सीधा और जैसे जैसे दूर जाए तो उल्टा हो जाएगा। तो ये जो दर्पण है वो बनेगा अवतल दर्पण, यानी कि अवतल दर्पण में ही ऐसा होता है कि निकट तो सीधा, दूर तो उल्टा। पंद्रह नंबर, यदि किसी वस्तु द्वारा श्वेत प्रकाश के सभी रंग परावर्तित हो जाए तो वस्तु प्रतीत होगी कैसी? ए नीली, बी हरी, सी काली या डी रखेत। कैसी होगी? श्वेत। यहाँ जो लिखा है वो लिखा है श्वेत, तो जो वस्तु होगी वो कैसी होगी? श्वेत, यानी आंसर आएगा श्वेत। सोलह नंबर, किस रंग के लिए कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है? ए पीले, बी हरे, सी लाल या डी बैंगनी। कौन से रंग रंग में अवर्तनांक जो है सबसे ज़्यादा होगा? तो सबसे ज़्यादा होगा बैंगनी, तो आंसर आएगा सी, सॉरी आंसर आएगा डी बैंगनी।
सत्रह नंबर, जब श्वेत प्रकाश की किस किरण किसी प्रिज्म में से गुजरती है तो किस रंग की किरण का विचलन न्यूनतम होगा? आगे अधिकतम आया, अभी आएगा न्यूनतम। किसमें न्यूनतम होगा? आंसर आए ए नीला, बी हरा, सी लाल, डी बैंगनी। तो न्यूनतम होगा लाल में, तो आंसर आएगा सी लाल। अठारह नंबर, श्याम पट ब्लैक बोर्ड काला प्रतीत होता है क्योंकि ए यह सभी रंगों का परावर्तित करता है, यह सभी रंग किसी भी रंग को परावर्तित नहीं करता। सी यह काले रंग का अवशोषण करता है। डी यह काले रंग का परावर्तन करता है। तो आंसर क्या आएगा? तो श्याम पट काला प्रतीत होता है क्योंकि ये किसी भी रंग का परावर्तित नहीं करता, यानी कि आंसर आएगा बी। उन्नीस नंबर, निम्नलिखित में से किसमें प्रकाश की चाल अधिकतम होगी? ए जल में, बी मिट्टी के तेल में, सी हीरे में या डी निर्वात में। तो आंसर आएगा निर्वात में चाल अधिकतम होगी। बीस नंबर, मानव नेत्र का भाग है ए दृढ़ पटल, बी आइरिस, सी पुतली या डी सभी। तो आंसर आएगा मानव नेत्र का भाग है, कौन सा भाग होगा? तो सभी के सभी के सभी जो है मानव नेत्र का भाग है, यानी कि आंसर आएगा ये सभी। इक्कीस नंबर, आइरिस के मध्य वाले छोटे छिद्र को कहते हैं ए पुतली, बी दृढ़ पटल, सी रेटिना या डी रक्त पटल। क्या कहते हैं? मध्य के जो छोटे छिद्र होते हैं उसे बोलते हैं पुतली। तो आंसर आएगा आंसर आएगा ए पुतली। बाईस नंबर, नेत्र लेंस होता है ए अभिसारी, बी दृढ़ पटल, सी उत्तल व अवतल या डी इनमें से कोई नहीं। तो नेत्र लेंस हमेशा अभिसारी होगा, यानी आंसर आएगा ए अभिसारी। तेईस नंबर, काचांब द्रव उपस्थित होता है ए कॉर्निया और नेत्र लेंस के मध्य, बी नेत्र लेंस और रेटिना के मध्य, सी कॉर्निया और रेटिना के मध्य, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो काचांब द्रव उपस्थित होता है कहाँ उस उपस्थित होता? तो नेत्र लेंस और रेटिना के मध्य, यानी कि आंसर आएगा बी।
चौबीस नंबर, जिस बिंदु से दृष्टि नाड़ियाँ मस्तिष्क को जाती है उस बिंदु को कहते हैं। ए पीत बिंदु, बी अंध बिंदु, सी नेत्र बिंदु या डी कोई नहीं। आंसर आएगा इसमें जो नाड़ियाँ मस्त को जाती है उसे बिंदु को अंध बिंदु कहते हैं। तो आंसर आएगा बी अंध बिंदु। उसके बाद पच्चीस नंबर, मानव नेत्र द्वारा किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। ए कॉर्निया पर, बी आइरिस पर, सी पुतली पर या डी रेटिना पर। तो मानव नेत्र द्वारा किसी वस्तु पर प्रतिबिंब बनता है तो वो रेटिना पर ही बनेगा। तो आंसर आएगा डी रेटिना पर। छब्बीस नंबर, मानव नेत्र में रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब ए सीधा होता है परंतु उल्टा दिखाई देता है, बी उल्टा होता है परंतु सीधा दे, सीधा दिखाई देता है, सी सीधा होता है सीधा दिखाई देता है, डी उल्टा होता है और उल्टा दिखाई देता है। तो मानव नेत्र में रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब जो है वो उल्टा होता है और सीधा दिखाई देता है। तो आंसर आएगा बी कि अंदर उल्टा होगा लेकिन हमें सीधा दिखाई देगा। ट्वेंटी सेवन, निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के लिए चश्मे में प्रयुक्त किया जाता है। ए अवतल लेंस, बी अवतल दर्पण, सी उत्तल लेंस, डी उत्तल दर्पण। इनमें से क्या आएगा? तो आंसर आएगा अवतल लेंस, यानी कि ए अवतल लेंस, निकट दृष्टि दोष तो अवतल लेंस। अट्ठाईस नंबर, दूरदृष्टि दोष की स्थिति में प्रतिबिंब बन, प्रतिबिंब बनता है। रेटिना के पीछे, रेटिना पर, सी रेटिना के आगे या इनमें से कोई नहीं। तो दूरदृष्टि में जो प्रतिबिंब बनेगा वो हमेशा रेटिना के पीछे भी बनेगा। तो आंसर आएगा रेटिना के पीछे ए। ट्वेंटी नाइन नंबर, अभी अभिदुग्धता दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का उपयोग किया जाता है? अभिबिंदुकता का दोष दूर करने के लिए कौन सा लेंस का उपयोग किया जाएगा? तो ए बेलनाकार लेंस, बी उत्तल लेंस, सी अवतल लेंस या डी इनमें से कोई नहीं। तो अभिबिंदुकता का दोष दूर करने के लिए बेलनाकार लेंस उपयोग किया जाएगा, यानी कि आंसर आएगा ए।
तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा और अपने दूसरे दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। Thank you.